दोस्तो आपका हमारे यूट्यूब चेनल पर स्वागत है दोस्तो विबाह एक ऐसा बंधन है जिसमें दो लोग मानसिक भावनात्मक और सारीरिक रूप से एक हो जाते हैं लेकिन आज की पीड़ी जितनी जल्दी रिस्तों को बना लेती है उतनी जल्दी रिस्तों को तोड़ करती हैं और ऐसे में उनके मन में ऐसे ऐसे सवाल होते हैं जिनका जबाब ढूंडना आसान नहीं होता चलो बताते हैं दोस्तों यदि आपने अभी तक इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें साथ-साथ बैल आइकन को फ्रेस कर आल पर किलिक कर करेगा भी या नहीं और जिन लड़कियों ने साधी से पहले किसी और लड़के के साथ बो सब कर लिया होता है उनके मन में तो ना जाने कितने निगेटे बिचार आते हैं और उन्हें अपना भविस भी खत्रे में दिखाई देने लगता है ऐसे मैं वे सोचती है कि कहीं हमारे उन काले कारणामों के बारे में हमारे होने बाले पार्टनर को पता ना चल जाए इससे भी बड़ा डर्या ही होता है कि जिन लड़कियों ने साधी से पहले किसी और लड़के के साथ वो सब कर लिया होता है वे सोचती हैं कि कहीं पहले दिन ही हमारा भांडा ना पूर जाए सेकंड नमबर दोस्तो साधी और अपने लाइब पार्टनर को लेकर लड़कियों ना जाने कितनी उमीदें और ख्वाइसें पाल रखी होती है इसलिए हर एक लड़की की चाहत होती है कि उनका होने बाला पार्टनर लाखों में एक होना चाहिए और साधी से पहले लड़किया इसी बिसाए पर कुछ ज़्यादा ही सोच बिचार करती है कि जैसे होने बाला जीवन साथी अच्छा इनसान है भी या नहीं कहीं साधी के बाद हमें छोड़ तो नहीं देगा या कहीं हमारा दिल तो नहीं दुखाएगा कहीं उसमें कुछ गलत आदितें तो नहीं है या किसी और लड़की या इस तरी के संपर्क में तो नहीं रहता क्योंकि साधी से पहले एक लड़की का अपने होने बाले लाइब पार्टनर को लेकर सबसे बड़ा डर यही होता है क्योंकि इस बात को न तो लड़कियां सहन कर पाती है और उन्हें इसके अंजाम के बारे में भी अच्छी तरह से पता होता है थाड नमबर दोस्तो साधी से पहले हर एक लड़की अपने होने बाले पार्टनर को लेकर सोचती है कि पता नहीं उसका सुभाव कैसा होगा मैं उसके बारे में कुछ जादा जानती भी नहीं हूँ अपने मन की बात उससे कैसे कहूंगी पहली बार उससे कैसे फेस करूंगी खास तोर पर ये विचार उन लड़कियों के मन में जादा आते हैं जिन्होंने कभी न तो किसी लड़के से प्यार किया होता है नहीं किसी लड़के के साथ डीप लब किया होता है ऐसी लड़किया सोचती हैं कि आखिर यह सब कैसे हो पाएगा यहां तक की इस बात को लेकर उनके मन में कई एक डर होते हैं इसके अलावा घर परवार में कैसे समंजस बैठा पाऊंगी इसके अलावा और भी बहुत कुछ लड़कियों के मन में साधी से पहले बिचार चल रहे होते हैं इसलिए लड़किया साधी को लेकर जितनी उत्साहित होती हैं उससे भी कहीं ज़्यादा उनके मन में घबराहट और दर बैठा होता है दोस्तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद